प्रिय शिक्षार्थियों, आप सभी को ज्योति कौशिक मनन का सादर नमस्कार। आज व्यवसाय अध्ययन के तहत नियुक्तिकरण के भाग दो में मैं आपका स्वागत करती हूँ। पिछले अंक में हमने जाना कि नियुक्तिकरण के अर्थ, महत्व और प्रक्रिया क्या थे। अब हम जानेंगे कि भर्ती क्या है एवं भर्ती के स्रोत कौन-कौन से हैं। भर्ती को एक प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया गया है, जो कि एक संगठन में रिक्त नौकरियों को भरने के लिए संभावित कर्मचारियों की खोज करने एवं उन्हें आवेदन करने के लिए प्रेरित करने से संबंधित होती है। भर्ती को एक सकारात्मक प्रक्रिया भी कहा जाता है, क्योंकि अधिक से अधिक लोगों को नौकरी के लिए आवेदन करने के लिए प्रेरित करने की यह प्रक्रिया होती है, जिसके कारण इसे सकारात्मक प्रक्रिया कहा जाता है, ताकि अधिक से अधिक लोग आवेदन कर सकें। हमने जाना कि भर्ती क्या है। अब हम जानेंगे कि भर्ती के कौन-कौन से स्रोत हैं। तो हम देख सकते हैं कि भर्ती के दो प्रकार के स्रोत होते हैं, आंतरिक एवं बाह्य। आंतरिक स्रोतों से तात्पर्य भर्ती के लिए आवेदकों का चयन संगठन में उपस्थित उम्मीदवारों से होता है। जो कर्मचारी संस्था के अंदर पहले से ही कार्यरत होते हैं, उन्हीं में से किसी कार्य को, किसी जॉब पोजीशन को, किसी पद को भरने के लिए उन्हीं व्यक्तियों का चयन किया जाता है जो कि पहले से ही संस्था में काम कर रहे होते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं। पहला स्थानांतरण अर्थात ट्रांसफर्स। इसका मतलब है कि एक व्यक्ति को एक स्थान से हटाकर दूसरे स्थान पर कार्य के लिए नियुक्त किया जाना। दूसरा है प्रमोशन अर्थात पदोन्नति। इसका मतलब है कि जिस कार्यभार के साथ व्यक्ति पहले से ही कार्य को कर रहा है, ज़्यादा जिम्मेदारी के साथ उसे दूसरे पद पर नियुक्त किया जाना ताकि वो दूसरे जिम्मेदार कार्य को कर सके। तो ये हैं दो आंतरिक स्रोत। अब जानते हैं आंतरिक के कौन से बाह्य स्रोत हैं। ये संख्या में नौ हैं। पहला सीधी भर्ती, नंबर दो प्रतीक्षा सूची, नंबर तीन विज्ञापन, नंबर चार रोजगार कार्यालय, नंबर पाँच प्रबंधन सलाहकार और अनुस्थापन एजेंसियां, नंबर छः कैंपस प्लेसमेंट अर्थात विश्वविद्यालयों से भर्ती, नंबर सात कर्मचारियों की सिफारिशें, नंबर आठ मजदूरों के ठेकेदार एवं नंबर नौ है वेब प्रसारण। तो हम जानते हैं इनको एक एक करके इनके बारे में डिटेल में।
आंतरिक स्रोत। आंतरिक स्रोतों से तात्पर्य संगठन के अंदर से ही उम्मीदवारों को आमंत्रित करने से होता है। किसी भी संस्था के अंदर यदि पहले से ही कर्मचारी कार्य कर रहे हैं और वे अपने कार्य को करने में बेहतर तरीके से सक्षम हैं, तो क्यों ना नौकरी के लिए उसी का चयन कर लिया जाए। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, स्थानांतरण एक तकनीक है आंतरिक स्रोत के माध्यम से भर्ती करने की। इसमें एक कर्मचारी को एक नौकरी से दूसरी नौकरी में या फिर एक विभाग से दूसरे विभाग में या फिर एक शिफ्ट से दूसरी शिफ्ट में स्थानांतरित करना हो सकता है। तो आपने देखा होगा, इसके उदाहरण आपको अपने समाज से ही देखने को मिल जाएंगे। कई बार मॉर्निंग शिफ्ट में काम किया जाता है तो उसे चेंज करके, बदल करके इवनिंग शिफ्ट में दे दिया जाता है, या फिर जब एक जगह पर हम काम कर रहे होते हैं और वहाँ पर हमारी आवश्यकता नहीं रहती है तो दूसरी विभाग में या फिर दूसरी जगह पर, दूसरे स्थान पर हमें भेज दिया जाता है। जैसे ही मैं अपना उदाहरण लूँ, जिस विद्यालय में मैं पहले पढ़ा रही थी वहाँ पर बच्चे यदि कम हो गए हैं तो वहाँ चार लोगों के कार्य करने की आवश्यकता नहीं थी, इसलिए एक कर्मचारियों के कार्य के अनुसार ही कर्मचारियों को वहाँ पर रखा जाता है। अधिक होने पर वहाँ से हटा करके जहाँ पर ज़रूरत है, जहाँ पर शिक्षक नहीं है, वहाँ भेज दिया जाता है। ऐसे ही ये मैंने अपना शिक्षक होने का उदाहरण यहाँ पर दिया। इस प्रकार ही यदि हम व्यवसाय में देखें या अन्य संगठनों में देखें तो कर्मचारियों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेज दिया जाता है ताकि दोनों ही स्थानों पर कार्य जो है सुचारू रूप से चलता रहे। दूसरा है पदोन्नति। पदोन्नति से तात्पर्य एक कर्मचारी को उच्च जिम्मेदारियों, प्रतिष्ठा, सुविधाओं और वेतन के साथ उच्च पद पर आसीन करने से होता है। जैसे कि आपने महसूस किया होगा कि जिस शिक्षक से आप पढ़ते थे अब उनकी पदोन्नति होकर के वो विद्यालय प्रमुख बन गए हैं। तो ऐसे उदाहरण आप अपने आपस में, अपने समाज में देख सकते हैं और भर्ती के आंतरिक स्रोतों को बेहतर रूप में समझ सकते हैं। आइए अब हम जानते हैं कि भर्ती के आंतरिक स्रोतों के क्या लाभ होते हैं। तो पहला है कि यह कर्मचारियों को प्रेरित करता है। कर्मचारी अपने कार्य को, अपने प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए प्रेरित होते रहते हैं। वो ये सोचते हैं कि यदि हमने कार्य अच्छे से किया तो फिर हमें ही किसी बड़े पद के लिए चयन किया जा सकता है। दूसरा है चयन और अनुस्थापन की प्रक्रिया को सरल बनाना, अर्थात आंतरिक भर्ती के माध्यम से चयन और अनुस्थापन की प्रक्रिया सरल हो जाती है, क्योंकि कोई भी एक लंबा चौड़ा जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, उसको अपनाने की आवश्यकता नहीं होती। जैसा कि हमने पिछले अंक में पढ़ा था कि किस प्रकार अपने कर्मचारियों को नियुक्त किया जाता है।
जिसके अंदर अलग-अलग चरण होते हैं और आठ चरणों के माध्यम से हमने समझा था कि किस प्रकार नियुक्तिकरण किया जाता है, या फिर हम आने वाले अंक में समझेंगे कि चयन की प्रक्रिया क्या है, जिसके अंदर बहुत ही ज़्यादा समय एवं जो पैसा है वो लगता है, जबकि आंतरिक स्रोतों का लाभ यह है कि यह बहुत ही कम खर्चे में हो जाता है और हमें बहुत ज़्यादा आवंटन करने की आवश्यकता नहीं होती है। प्रवेश प्रशिक्षण की भी कोई आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि संगठन के अंदर से भर्ती किए गए लोगों को प्रवेश प्रशिक्षण की ज़रूरत ही नहीं होती, वो पहले से ही अपनी संस्था से फेमिलियर होते हैं, परिचित होते हैं। इसके अलावा भर्ती के आंतरिक स्रोतों के लाभों में हम देखें तो अधिशेष कर्मचारियों का समायोजन भी हो जाता है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि एक जगह पर यदि हम काम कर रहे हैं और वहाँ पर कर्मचारी अधिक हो गए हैं और दूसरी जगह पर कार्य करने के लिए कर्मचारियों की आवश्यकता है, तो जहाँ पर अधिक हो गए हैं वहाँ से हटाकर जहाँ पर कमी है वहाँ यदि लगा दिया जाए तो अधिशेष कर्मचारियों का समायोजन हो जाता है। स्थानांतरण का लाभ यही है कि अधिशेष कर्मचारियों वाले विभागों से कर्मचारियों को कमी वाले विभागों में स्थानांतरित कर दिया जाता है। इसके अलावा समय की भी बचत होती है, क्योंकि कर्मचारियों के प्रशिक्षण और विकास पर समय की बर्बादी नहीं होती। कर्मचारी पहले से ही प्रशिक्षित होते हैं, जिसके कारण कम समय में ही आंतरिक स्रोतों से भर्ती का लाभ उठाया जा सकता है। इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत ज़्यादा पैसा लगता है जब हम दोबारा से अपनी चयन प्रक्रिया को निभाते हैं, तो यह एक किफ़ायती स्रोत है। बाह्य स्रोतों की तुलना में आंतरिक स्रोत से नौकरियों को भरना सस्ता होता है। तो हमने जाना कि किस प्रकार भर्ती के आंतरिक स्रोतों के लाभ होते हैं, पर सिर्फ लाभ ही नहीं होते, कुछ दोष भी हैं। तो आप जान लेते हैं कि आंतरिक स्रोतों की कौन-कौन सी सीमाएँ होती हैं। पहला, नई प्रतिभाओं के प्रवेश में रुकावट होती है। यह हम जानते ही हैं, बहुत हमारे समाज में जो यूथ है वो बेरोज़गार है। यदि पहले से ही कर्मचारियों को अपने आंतरिक स्रोतों से ही भर दिया जाएगा तो नई प्रतिभाएँ तो आएँगी ही नहीं। जब रिक्तियाँ आंतरिक पदोन्नति के माध्यम से भरी जाती हैं तो नई प्रतिभाओं को शामिल करने की जो संभावना है वो कम हो जाती है। आंतरिक भर्ती में संगठन में नई प्रतिभाओं के प्रवेश में रुकावट के कारण जो अंतः प्रजनन का खतरा है वो बना रहता है। कर्मचारी अपने ही आप एक के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा अपने आप अंदर ही अंदर जो है अपनी कार्य को करते रहते हैं और अपने ढंग से करते रहते हैं, जबकि कार्य के करने के जो नई सोच है वो संस्था के अंदर आ ही नहीं पाती। तो जब हमें नई प्रतिभाओं की आवश्यकता होती है तो हमें आंतरिक स्रोतों को जो माध्यम है वो नहीं अपनाना चाहिए। इसके अलावा यह भी देखा गया है कि यदि आंतरिक स्रोतों से सुनिश्चित कर दिया जाए भर्ती को करना, तो जो हमारे कर्मचारी हैं वे आलसी भी हो सकते हैं। कर्मचारी पदोन्नति के बारे में सुनिश्चित हो जाते हैं कि मुझे तो बड़ा पद आसानी से यहीं पर मिल जाएगा, तो इसलिए मुझे बहुत अधिक बेहतर कार्य प्रदर्शन की आवश्यकता नहीं है। वे आलस के शिकार हो सकते हैं। इसके अलावा यह भी हो सकता है कि जो नए संगठन के लिए हम बात करें, नया संगठन हो तो उसमें प्रतिभाएँ उपलब्ध ही नहीं हैं, पुराने कर्मचारी उपलब्ध ही नहीं हैं, तो आंतरिक स्रोतों के माध्यम से जो भर्ती है वो वहाँ पर संभव ही नहीं है। एक नया उद्यम भर्ती के आंतरिक स्रोतों का उपयोग कर ही नहीं सकता। तो ये तीन हमने आंतरिक स्रोतों की सीमाएँ जानी। इसके अलावा हम दो सीमाएँ और देख लेते हैं, जैसे कि प्रतिस्पर्धा की भावना। यदि हम कर्मचारियों का चुनाव, कर्मचारियों की भर्ती आंतरिक स्रोतों के माध्यम से करते हैं तो कर्मचारियों के बीच प्रतिस्पर्धा की जो भावना है वो कम हो जाती है, क्योंकि जो कर्मचारी हैं वो पहले से ही हैं, वो उनके बारे में एक दूसरे से पहले से ही परिचित होते हैं। जबकि जब संस्था के अंदर बाहर से कर्मचारी आते हैं और वो बेहतर कार्य करते हैं तो पुराने जो कर्मचारी होते हैं वे अभिप्रेरित हो जाते हैं कि ये मुझसे बेहतर काम कर रहा है तो मुझे भी बेहतर काम को करना चाहिए या काम को भिन्न तरीके से करना चाहिए। तो यह प्रतिस्पर्धा की भावना आंतरिक स्रोतों में देखने को नहीं मिलती। इसके अलावा एक बहुत ही गहरा असर पड़ता है, नकारात्मक प्रभाव पड़ता है जब कर्मचारी का बार-बार स्थानांतरण हो जाए। कर्मचारियों के बार-बार स्थानांतरण से संगठन की जो उत्पादकता है वो भी कम हो जाती है, क्योंकि यह आवश्यक है कि जब एक कर्मचारी को कार्य दिया जाए तो उसे थोड़े समय के लिए वहीं पर टिके रहने देना चाहिए ताकि वो अपने कार्य प्रदर्शन को दिखा सके। यह प्रबंध के फेयोल के सिद्धांतों में भी हमने पढ़ा है, स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर, अर्थात कुछ समय पर के लिए एक कर्मचारी को वहाँ बनाए रखना देना चाहिए ताकि वो अपने कार्य को समझकर और बेहतर प्रदर्शन करने के लिए अनुकूल वातावरण बना सके। तो हमने जाना कि किस प्रकार भर्ती के आंतरिक स्रोत हमारे लिए लाभ और हानि दोनों हो सकते हैं। तो अब चलते हैं भर्ती के बाहरी स्रोतों की तरफ। बाहरी स्रोत सबसे पहले है प्रत्यक्ष भर्ती या फिर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। ये जो विधि है सामान्यतः अकुशल या अर्धकुशल श्रमिकों आकस्मिक खाली हुए पदों को भरने के लिए की जाती है। प्रत्यक्ष भर्ती के अंतर्गत संगठन के नोटिस बोर्ड पर एक अधिसूचना लगा दी जाती है जिसमें संस्था के रिक्त पदों का विवरण दे दिया जाता है। जो भी कार्य पाने के इच्छुक श्रमिक होते हैं वो एक सुनिश्चित तिथि को संस्था के बाहर एकत्रित होते हैं।
तथा उनके चयन की प्रक्रिया उसी स्थान पर कर दी जाती है। ऐसे श्रमिकों को आकस्मिक श्रमिक या बदली श्रमिकों के रूप में भी जाना जाता है। यदि हम प्रत्यक्ष भर्ती की उपयुक्तता देखें तो काम की अधिकता होने पर या फिर कुछ स्थायी कर्मचारी के छुट्टी होने पर अस्थायी पदों को भरने के लिए यह विधि उपयुक्त होती है। जबकि दूसरा भर्ती का स्रोत है प्रतीक्षा सूची। प्रतीक्षा सूची का तात्पर्य होता है कि कोई भी व्यावसायिक संगठन अपने कार्यालयों में एक अवांछित आवेदकों का डेटाबेस रख लेते हैं, जिन्हें कि अभी नौकरी चाहने वाले जितने भी व्यक्ति हैं उनकी एक सूची तैयार कर लेते हैं। ज़रूरत पड़ने पर उस सूची में से रिक्त पदों को भरने के लिए स्क्रीनिंग की जा सकती है। भर्ती के इस स्रोत का प्रमुख लाभ यह होता है कि अन्य स्रोतों की तुलना में यह कर्मचारियों की भर्ती की लागत को कम करता है। तीसरा भर्ती का बाहरी स्रोत होता है विज्ञापन। हमें भी जब रोजगार की आवश्यकता होती है तो हम समाचार पत्रों के माध्यम से या फिर व्यापार पत्रिकाओं के माध्यम से या फिर विज्ञापन के माध्यम से जानने का प्रयास करते हैं कि कहाँ पर जगह खाली है, रिक्त स्थान है। और विस्तृत विकल्पों की आवश्यकता जब हमें होती है तब एक संस्था विज्ञापन का माध्यम चुनती है। जब संस्था को बहुत अलग-अलग तरीके के व्यक्ति को कार्य करने के लिए चयन करना होता है तो उद्योग और वाणिज्य के जो अधिकांश वरिष्ठ पद होते हैं वो इसी विधि से भरे जाते हैं, क्योंकि ज़्यादा चॉइस या फिर हम कहें कि विस्तृत विकल्पों की जो आवश्यकता है वो जब संस्था को होती है तो विज्ञापन का माध्यम ही सर्व उपयुक्त माना जाता है। इसके बाद अलावा हम देखें रोजगार कार्यालय। आपने देखा होगा और हो सकता है आप सभी ने रोजगार कार्यालय में अपना पंजीकरण कराया भी हो, क्योंकि सरकार द्वारा चलाए जा रहे रोजगार कार्यालयों को सार्वजनिक क्षेत्र में अकुशल और कुशल पदों की भर्ती का एक अच्छा स्रोत माना जाता है। आप जहाँ कहीं भी रह रहे होंगे, आप अपने आसपास ये देख सकते हैं कि जिला स्तर पर या राज्य स्तर पर बहुत सारे रोजगार कार्यालय खोले गए हैं और लोग अपना पंजीकरण वहाँ पर अपनी कुशलता के आधार पर करा देते हैं। किसी भी विभाग में ज़रूरत पड़ने पर रोजगार कार्यालय के माध्यम से जो चयन है वो कर लिया जाता है। कुछ मामलों में तो रिक्तियों की अधिसूचना रोजगार कार्यालयों को देना कानूनन अनिवार्य होता है और इस प्रकार रोजगार कार्यालय नौकरी मांगने वालों और नियोक्ताओं के बीच एक कड़ी के रूप में सेवा देकर कर्मचारियों की मांग और आपूर्ति का मिलान करने में मदद करते हैं।
तो आपने जाना कि किस प्रकार रोजगार कार्यालय भर्ती के बाहरी स्रोत हैं और आपकी बेरोजगारी को दूर करने का एक बड़ा माध्यम भी हो सकते हैं। यदि आपने रोजगार कार्यालय में अपना पंजीकरण नहीं कराया है तो आज ही जाएं और तुरंत कराएं। चलते हैं अगले बाहरी स्रोत की तरफ, जैसे कि प्रबंधन सलाहकार और प्लेसमेंट एजेंसियां। शिक्षार्थियों, ये आपको जानना आवश्यक है कि जिस प्रकार रोजगार कार्यालय सरकारी सिस्टम है, एक सरकारी तंत्र है नौकरी पाने वालों और नौकरी देने वालों के बीच में जो संबंध स्थापित करने का, बिल्कुल इसी प्रकार जो निजी सलाहकार हैं या प्लेसमेंट एजेंसियां हैं, ये प्रबंधन सलाहकार अलग-अलग योग्यता और कौशल वाले व्यक्तियों का डाटा बैंक रखते हैं। ये एक तरह से प्राइवेट या निजी प्लेटफॉर्म है जिस पर कि नौकरी पाने वाले और नौकरी देने वालों के बीच में संबंध को स्थापित किया जाता है। वे संगठनों में तकनीकी, पेशेवर और प्रबंधकीय कर्मियों की भर्ती में मदद करते हैं। इन्हें मध्य और शीर्ष स्तर के अधिकारियों के प्लेसमेंट में विशिष्टता होती है। ये प्लेसमेंट एजेंसियां बड़ी संख्या में उम्मीदवारों के बायोडाटा को, रिज्यूमेस को अपने पास रखती हैं और अपने ग्राहकों को उपयुक्त नाम सुझाती हैं और वे अपनी सेवाओं के लिए शुल्क लेते हैं। तो आपने देखा होगा कि जब हमें नौकरी की आवश्यकता होती है और हमें कोई और माध्यम समझ में नहीं आ रहा होता तो हम अपना बायोडाटा या रिज्यूमे इन प्लेसमेंट एजेंसियों तक पहुंचा देते हैं। ये आपसे कुछ पैसे लेकर के आपको कार्य या रोजगार देने के लिए प्रॉमिस कर देती हैं और अपनी सेवाओं के लिए शुल्क लेना ही इनका एक प्रमुख सोर्स ऑफ इनकम है, वो माना जाता है। इसके अलावा कैंपस प्लेसमेंट, आपने सुना होगा जब हम बड़े-बड़े संस्थानों से पढ़ाई करते हैं, तकनीकी पढ़ाई, पेशेवर पढ़ाई या प्रबंधकीय नौकरियां जो होती हैं, उनके लिए पढ़ने वाले बच्चों को फाइनल ईयर में ही अपने उनके कॉलेजों से या प्रबंधन और प्रौद्योगिकी संस्थानों से सेलेक्ट कर लिया जाता है, उनका चयन कर लिया जाता है। और आज के समय में ये सबसे ज़्यादा लोकप्रिय स्रोत बन गए हैं। कई बड़े-बड़े संगठन विभिन्न नौकरियों के लिए योग्य कर्मियों की भर्ती के लिए इनके साथ संपर्क बनाए रखते हैं। आपने अपने समाज में भी ऐसे उदाहरण देखने को मिले होंगे कि वो बच्चा पढ़ ही रहा था और पढ़ते-पढ़ते नौकरी लग गई। कॉलेज के अंदर ही जो बड़ी-बड़ी संस्थाएं हैं वो आ जाती हैं और उनका इंटरव्यूज़ लेकर, टेस्ट लेकर के, परीक्षा लेकर के उन्हें वहीं वहीं से चयनित कर लेती हैं और उनकी योग्यता के आधार पर उन्हें बड़े-बड़े पैकेजेस ऑफ़र किए जाते हैं। तो भर्ती के बाहरी स्रोतों में आज का जो पढ़ाई लिखाई के माध्यम से, संस्थानों के माध्यम से जो लोकप्रिय स्रोत है वो है विश्वविद्यालयों से सीधी भर्ती। आइए अब चलते हैं अगले स्रोत की तरफ, जो कि है कर्मचारियों की सिफारिशें। आपने ऐसा सुना भी होगा कि मैं काम कहीं कर रही हूँ और साथ ही दूसरे कर्मचारी की आवश्यकता है, तो मुझे, मैं जितने लोगों को जानती हूँ उनमें से मैं कांटेक्ट करूँगी, उनके साथ संपर्क साधूँगी और जानने की कोशिश करूँगी कि कोई व्यक्ति मेरे संपर्क में यदि नौकरी पाना चाहता है, मेरी संस्था में उसकी आवश्यकता है, तो मैं उन्हें अप्रोच कर सकती हूँ। तो कई फर्म जो होती हैं, कई संस्थाएँ ऐसी हैं जहाँ पर खाली पद होते हैं और वे उन खाली पदों को भरने के लिए अपने कर्मचारियों को उनके रिश्तेदारों या दोस्तों के नाम की सिफारिश करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। ऐसे आवेदकों के अच्छे कर्मचारी होने की संभावना होती है क्योंकि उनकी पृष्ठभूमि पहले से ही ज्ञात होती है। आपने ये महसूस किया होगा कि जब एक अच्छा कर्मचारी पहले से ही कार्य कर रहा है और वो बहुत बेहतर तरीके से कार्य कर रहा होता है और जब वो अपने से संबंधित किसी दूसरे व्यक्ति को यहाँ पर अपना नाम सुझाता है तो ये माना जाता है कि वो भी उसी की तरह से अच्छा होगा, बेहतर होगा और संस्था के उद्देश्यों की प्राप्ति में अपना पूरा सहयोग करेगा। तो इस प्रकार कर्मचारियों की सिफारिशें एक बेहतर भर्ती के बाहरी स्रोत के रूप में कारगर साबित होती हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा मजदूरों के ठेकेदार, ये भी भर्ती का एक बाहरी स्रोत है जिसमें ठेकेदार जो होता है वो मजदूरों के साथ संपर्क बना करके रखता है और ठेकेदार कमीशन के भुगतान पर अल्प सूचना पर, मतलब बड़े ही कम समय पर ही, जैसे ही हमें आवश्यकता हुई हमने ठेकेदार को कांटेक्ट किया, संपर्क साधा और ठेकेदार ने अकुशल जो श्रमिक हैं वो आवश्यकता के अनुसार प्रदान कर दिए। तो ठेकेदार जो होता है वो क्योंकि एक सीधे संपर्क बना करके रखता है अकुशल श्रमिकों के साथ, तो इसलिए ये एक बहुत ही आवश्यक बाहरी स्रोत होता है। जब हमें अकुशल श्रमिकों की अचानक से आवश्यकता पड़ती है तो हम इन ठेकेदारों को कांटेक्ट कर सकते हैं, इनके साथ संपर्क साध सकते हैं। इस विधि का नुकसान यह है कि अगर ठेकेदार जो स्वयं संगठन के कर्मचारी हैं स्वयं संगठन छोड़ने का निर्णय ले लें तो उसके माध्यम से कार्यरत सभी श्रमिक भी संस्था को छोड़ देते हैं, क्योंकि वे संगठन के साथ नहीं, ठेकेदार के साथ ज़्यादा भावुक तरीके से जुड़े हुए होते हैं। और अब भर्ती का अगला स्रोत है, अंतिम स्रोत है वेब प्रसारण। आजकल इंटरनेट का ज़माना है, आजकल इंटरनेट भर्ती का एक आम स्रोत बन चुका है। आपने देखा होगा इंटरनेट पर नौकरी डॉट कॉम जैसी अन्य बहुत सारी वेबसाइट्स उपलब्ध होती हैं, जिसमें व्यक्ति विशेष, नौकरी चाहने वाले व्यक्ति अपने नौकरी देने वाले व्यक्तियों के बारे में, संस्थाओं के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं और अपना पंजीकरण उन वेबसाइट्स पर करा देते हैं। वेबसाइट्स कुछ कमीशन लेकर के जो नौकरी चाहने वाले व्यक्ति हैं उनको नौकरी उपलब्ध कराती है और ये वेबसाइट्स के माध्यम से जब भर्ती का कार्य पूरा किया जाता है तो भर्ती के बाहरी स्रोत के रूप में आज के समाज में हम देखें या आज की जो मांग है वो वेब प्रसारण बहुत ही ज़्यादा है, सबसे लोकप्रिय स्रोत है। हम घर बैठे अपने जो अप्लाई कर सकते हैं, अपने मांग के अनुरूप नौकरी ढूंढ सकते हैं। और कई बार तो ऐसा देखा गया है कि घर बैठे कार्य करने वालों के लिए आपको किसी संस्था में जाने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती है। आप घर बैठे नौकरी ढूंढ भी लेते हैं और घर बैठे नौकरी कर भी लेते हैं, क्योंकि इंटरनेट का ज़माना है। तो हमने जाना कि किस प्रकार भर्ती के बाहरी स्रोत होते हैं, भिन्न भिन्न बाहरी स्रोत होते हैं। अब हम जान लेते हैं इन बाहरी स्रोतों के लाभ। तो सबसे पहला लाभ ये है कि जो योग्य कर्मचारी होते हैं उनका चयन संगठन में सुनिश्चित होता है। भर्ती के बाहरी स्रोतों का उपयोग करके प्रबंधन योग्य और प्रशिक्षित लोगों को संगठन में रिक्त पद के लिए आवेदन करने के लिए आकर्षित कर लेता है। दूसरा लाभ है व्यापक विकल्प। व्यापक विकल्प जो है अर्थात रोजगार के लिए लोगों का चयन जो है वो व्यापक विकल्प होता है, क्योंकि संस्था के बाहर इतनी बड़ी दुनिया है और उसमें कार्य करने के लिए बेहतर से बेहतर विकल्प जो है हमारे पास अवेलेबल होता है और हम उनमें से सो जो सबसे बेहतर विकल्प है उसी का चयन करते हैं। तीसरा लाभ यह है कि नई प्रतिभाएँ जो हैं वो संगठन में आती हैं। नई प्रतिभाओं के आने से एक नवसंचार का जो वातावरण है वो संस्था के अंदर हो जाता है। इसके अलावा प्रतिस्पर्धा की भावना भी हो जाती है, क्योंकि यदि कोई भी कंपनी बाहरी स्रोतों का प्रयोग करती है तो जो मौजूदा कर्मचारी होते हैं वो अपनी प्रतिस्पर्धा अपने आप करने लगते हैं उन बाहर से आए हुए कर्मचारियों के साथ, जिससे कि बेहतर प्रदर्शन दिखाने के लिए एक होड़ लग जाती है और सभी कर्मचारी बेहतर से बेहतर प्रदर्शन करने के लिए तैयार हो जाते हैं, जिससे कि संस्था का लाभ ही लाभ होता है। इसके अलावा यदि हम देखें तो भर्ती स्रोत के सिर्फ लाभ ही नहीं होते, इसकी कुछ सीमाएँ भी होती हैं और वे हैं, सबसे पहली बात कि वर्तमान कर्मचारी जो होते हैं उनमें एक असंतोष की भावना पनपने लगती है, क्योंकि वे ऐसा महसूस करने लगते हैं कि हम काम कर रहे हैं लेकिन जब ज़्यादा बेहतर विकल्प ना मिलने की स्थिति में बाहर से क्यों जो है कर्मचारी को बुलाया गया, हम भी तो काम कर सकते थे, हम भी सीख कर बेहतर काम कर सकते थे। लेकिन वो ये भी सोच सकते हैं कि उनकी जो पद उन्नति की संभावना है वो कम हो गई है, इसलिए वो असंतोष उनके अंदर मन में पनपने लगता है।
दूसरा इसका दोष ये है कि बाहरी स्रोत जो है एक महँगी प्रक्रिया होती है, क्योंकि विज्ञापन पर भी पैसा खर्चना पड़ता है और चयन प्रक्रिया पर भी पैसा खर्चना पड़ता है। संस्था के ऊपर एक बोझ जो है वो बढ़ जाता है और जब खर्चे बढ़ते हैं तो अमूमन ही जो लाभ है वो कम होता है। इसीलिए हम इसे एक महँगी प्रक्रिया के रूप में जानते हैं। तो जब संस्था के पास खर्च करने के लिए पैसा हो तभी वो इस प्रक्रिया का चयन करती है। तो यह एक महँगी प्रक्रिया है। और तीसरी बात कि यह एक लंबी प्रक्रिया भी है। यदि आपको अचानक से ही किसी कर्मचारी की आवश्यकता पड़ती है तब आंतरिक स्रोतों के माध्यम ही जो भर्ती के स्रोत हैं वे आंतरिक स्रोतों की तुलना में इस विधि में अधिक समय जो है यहाँ पर लगता है। अचानक हमें ज़रूरत पड़ने पर आंतरिक स्रोतों से हमें जल्दी ही जो कर्मचारियों की आवश्यकता है उसकी पूर्ति हो जाती है, लेकिन बाहरी स्रोतों के लिए हमें बहुत ही इंतज़ार करना पड़ता है, पूरी प्रक्रिया को अपनाने में समय लगता है। तो इस प्रकार आज हमने जाना कि भर्ती के बाहरी स्रोत कौन-कौन से होते हैं, भर्ती के आंतरिक स्रोत कौन-कौन से होते हैं, भर्ती के आंतरिक स्रोतों के लाभ एवं दोष क्या हैं, इस और भर्ती के आंतरिक और बाहरी दोनों के ही स्रोतों के फ़ायदे और नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि पढ़ाया गया विषय आपको उचित प्रकार समझ में आया होगा, आपने हमारे साथ एंजॉय किया होगा। धन्यवाद। इस उम्मीद में कि आप आगे बढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें।